व्हाट्सअप गाइस, तो आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं Blue Lock एनिमे सीरीज़ के एपिसोड फाइव को। So let's start. Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि इसागी आसाही नाम के प्लेयर को बॉल पास करता है, पर टीम वाई बॉल स्टील कर लेती है, पर इसागी बॉल उनसे ले लेता है, जहां इसागी निको को ब्लॉक करता है, जहां निको बोलता है लगता है तुम्हें भी जिनपाची की वही स्पीच सुनी है क्या, जिसमें वो कहता है कि अपने वेपन्स उठाओ। जहां इसागी उसे देखता है और निको बोलता है मैं भी यही सोच रहा हूँ कि मेरा वेपन क्या है। इधर Blue Lock में काफ़ी माहिर खिलाड़ी हैं, मैं जानता हूँ मैं इनसे कम्पीट नहीं कर सकता, तो मुझे इस जगह सर्वाइव करने के लिए अपना वेपन यूज़ करना होगा। जहां हम देखते हैं कि निको इसागी को बताता है कि मेरी नज़र बहुत तेज़ है, जिससे मैं फील्ड पर नज़र रख पाता हूँ। फिर थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि काफ़ी टाइम निकल चुका होता है गेम का, जहां टीम जेड और टीम वाई के बीच कड़ा मुकाबला चल रहा होता है। तभी इसागी अपने टीममेट से कहता है कि उन्हें सामने से रोको। तभी निको इसागी को कहता है कि एक मिनट बाकी हैं और इस समय हम वो टैक्टिक यूज़ करते हैं जब हम टाई हो चुके होते हैं या जीतने के करीब होते हैं। फिर हम देखते हैं कि बॉल ओकावा के पास जाती है और निको इसागी से बोलता है कि बॉल ओकावा के पास है, पर वो पिछले 89 मिनट्स की तरह अकेले गोल करने नहीं जाएगा, क्योंकि अब हम टीम वाई पूरी टीम अटैक को ज्वाइन करेंगे। और तभी हम देखते हैं कि पूरी टीम वाई नेट की तरफ भागते हैं। इसागी शॉक होता है और निको इसागी से बोलता है कि इस वेपन का नाम है वन टाइम किल काउंटर। और फिर इसागी काफ़ी टेंशन में भाग रहा होता है और इसागी काफ़ी गुस्से में भी होता है। तभी हम देखते हैं कि टीम वाई बॉल पास करते हुए नेट के पास जाती है और निको के पास आती है। फिर टीम जेड का गोलकीपर सोच रहा होता है अगर मैंने ये गोल होने से नहीं बचाया तो मेरा करियर इधर ही ख़त्म हो जाएगा। फिर हम देखते हैं कि निको ओगावा को बॉल पास करता है और टीम जेड की उम्मीद वहीं टूट जाती है। पर तभी हम देखते हैं कि इसागी वहां आकर बॉल स्टील कर लेता है, जहां इसागी निको को बोलता है मुझे पता था लास्ट मोमेंट पे तुम ओकावा को बॉल पास करोगे, क्योंकि तुम ओकावा को बॉल पास करने वाले थे, यानी you are unfit to be a striker. ये कहकर इसागी अपोजिट साइड किक करता है। फिर कुनिगामी बॉल आगे लेके जाता है, जहां कुनिगामी बाचिरा को बॉल पास करता है और बाचिरा टीम वाई को कंफ्यूज करते हुए इसागी को बॉल पास करता है। और तभी हम देखते हैं कि इसागी बॉल किक करता है और फाइनली ये गोल हो जाता है। और इसी के साथ ये मैच टीम जेड दो और एक से जीत जाती है। और टीम जेड के सारे प्लेयर्स काफ़ी खुश होते हैं कि Blue Lock में उनकी पहली जीत थी। और फिर हम देखते हैं स्कोर करने के बाद इसागी टीम वाई के पास जाता है, जहां टीम वाई काफ़ी सैड होती है। इसागी उन्हें देखकर मन में सोचता है कि मैंने इन 11 प्लेयर्स का ड्रीम क्रश कर दिया। और इसागी निको को देख रहा होता है और बोलता है ये कैसी फीलिंग है। और फिर हमें सीरीज़ का इंट्रो दिखाया जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें कैफेटेरिया का सीन दिखाते हैं, जहां सब डिलीशियस फूड एंजॉय कर रहे होते हैं और ऐसे ही बातें करते हैं, जहां कुनिगामी कहता है कि इसागी का वेपन है कि वो किसी भी गोल को स्मेल कर सकता है। और फिर ये सब काफ़ी खुश होते हैं कि एटलीस्ट हम जीत गए। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम रात का सीन देखते हैं जहां इसागी सो के उठा होता है, जहां इसागी मन में सोचता है कि मैंने कैसे किया आज का गोल और मैंने उनको क्रश कर दिया, जो भी था वो पर काफ़ी अच्छा फील हुआ मुझे। तभी इसागी मॉनिटरिंग रूम की तरफ देखता है जहां चिगिरी नाम का प्लेयर बैठा होता है और आज का मैच देख रहा होता है, जहां इसागी उससे पूछता है कि वो रात में क्या कर रहा है, जहां चिगिरी बोलता है कि मैं सोया नहीं इसलिए तुम्हारा गोल देख रहा था। जहां चिगिरी बोलता है एज ए स्ट्राइकर ये काफ़ी ग्लोरियस मोमेंट था। जहां इसागी उसकी बात से एग्री करता है और बोलता है हाँ, जब से मैं यहाँ Blue Lock में आया हूँ तब से मेरा फर्स्ट गोल है। इसागी चिगिरी से बोलता है शायद मैं ऐसा गोल नहीं कर पाऊँगा, वो शायद तुक्के से हुआ था। जहाँ चिगिरी बोलता है कि ऐसा नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारी इंस्टिंक्ट ने ऐसा किया हो। स्पेशल अवेयरनेस, ज़्यादातर प्लेयर्स बॉल पे कंसंट्रेट करके सिर्फ उतना ही एरिया देख पाते हैं जितना वो फोकस कर सकें, बट कुछ केसेस में कुछ प्लेयर्स हर एक जगह को देख सकते हैं, just like a god looking down from above. जहाँ इसागी सोचता है स्पेशल अवेयरनेस कहीं यही तो मेरा वेपन नहीं। जहाँ इसागी खुश भी होता है कि चिगिरी ने उसकी एबिलिटी को पॉइंट आउट किया। इसागी बोलता है तुम्हारा वेपन क्या है, तुमने बताया नहीं। जहाँ चिगिरी मना करता है और बोलता है मुझे नहीं बताना, मुझे पसंद नहीं अपने बारे में किसी को भी बताना। जहाँ चिगिरी बोलता है राइट एसीएल टीयर ये एक इंजरी है जो मुझे कई साल पहले हुई थी। डॉक्टर ने कहा कि अगर मैंने स्पॉट पे इंजरी दोबारा हुई तो शायद मैं ना खेल पाऊँ। तुम्हारी तरह मेरा भी वेपन था, मैं हमेशा पम्प्ड अप रहता था स्कोर करते हुए। बेशक अब मेरा लेग ठीक हो चुका है, बट I am scared कि मैं दोबारा इंजर्ड ना हो जाऊँ। मुझे वर्ल्ड का ग्रेटर स्ट्राइकर बनना है। मैं Blue Lock में इसलिए आया ताकि मुझे एक रीज़न मिले मेरे ड्रीम पे गिव अप ना करने का, और तुम्हारा गोल देखने के बाद मुझे रीज़न मिल गया है मेरा ड्रीम छोड़ने का। फिर हम देखते हैं कि इसागी बोलता है कि तुम मुझ पे ब्लेम नहीं कर सकते, मैं जानता हूँ तुम गिव अप नहीं करना चाहते और मैं भी, मैं डरता हूँ कि ये सब ख़त्म ना हो जाए इसलिए आई फॉट। अगर तुम प्रिपेयर नहीं हो तो गिव अप टू एवरीथिंग, तुम कभी अपने सपने पूरे नहीं कर सकते। जहां हम देखते हैं चिगिरी गुस्से में बोलता है तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानते। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि एक रूम दिखाया जाता है जहां जिनपची और आनरी होते हैं, जहां वो आपस में बातें करते हैं और जिनपची नूडल्स बना रहा होता है। जहां आनरी पूछती है कि Blue Lock का फर्स्ट सिलेक्शन कैसा रहा, जहां जिनपची बोलता है सही चल रहा है। फिर सीन दोबारा शिफ्ट होता है जहां हम देखते हैं कि टीम जेड प्रैक्टिस कर रही होती है, जहां इसागी अपने वेपन के बारे में सोच रहा होता है और वो चिगिरी को भी देखता है। वो कल रात की बात याद करता है चिगिरी की। तभी जिनपाची स्क्रीन पे अपीयर होता है और बोलता है यह है राउंड सिक्स के रिजल्ट, जहां कुओन देखता है कि थ्री टीम्स का टाई हुआ है और एक विन और एक लूज। जिनपाची कहता है कि तुम्हारी रैंक्स, तुम कैसा खेलते हो और कितना स्कोर करते हो उस पर डिपेंड करता है। और जो टीम जेड में टॉप रैंकर है वो है इसागी योइची, जहां इसागी के साथ बाकी सब हैरान हो जाते हैं। फिर जिनपाची कहता है कि आगे बढ़ने के लिए अपने वेपन को पॉलिश करो और इम्प्रूव करो। फिर जिनपाची कुछ वर्ल्ड फेमस प्लेयर का एग्जाम्पल दिखाता है कि उनके क्या वेपन्स हैं, स्पेशली मेसी का। फिर जिनपाची कहता है कि तुम्हारे सबके वेपन्स हैं, सबके अलग अलग हैं, सिर्फ मेसी को कॉपी करने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें अपने अकॉर्डिंग पॉलिश करना होगा। फिर हम देखते हैं कि नेक्स्ट 24 आवर्स में टीम जेड का मैच टीम डब्ल्यू से होगा, जहां कुओन बोलता है कि हमें रेडी होना होगा कल के लिए। फिर हम देखते हैं कि इसागी सोच रहा होता है मेरा ऐसा वेपन नहीं है जो इजीली देखा जा सके, तो मैं उसे कैसे पॉलिश करूं। लेकिन फिर हम देखते हैं कि इसागी को आइडिया आता है कि उसे 90 मिनट तक रन करना चाहिए जिससे वो अपने वेपन को यूज़ कर सके। और इसागी रनिंग करने लगता है फील्ड में। तभी इसागी देखता है कि कुनिगामी और बाचिरा भी रनिंग कर रहे हैं उसके साथ, और बाचिरा इसागी से बोलता है कि तुम्हें नहीं पता क्या कि टीम जेड तुम्हारे अराउंड रिवॉल्व करती है। जहां इसागी देखता है कि बाकी प्लेयर्स भी रनिंग कर रहे हैं और सब अपने में बोल रहे होते हैं कि हम हारेंगे नहीं, हम जीतेंगे वगैरह वगैरह। फिर इसागी अपना पास्ट सोचता है और बोलता है मैं अपनी टीम में कभी शाइन नहीं किया, लेकिन आज सब मुझे फॉलो कर रहे हैं, मैं हूँ इधर नंबर वन। फिर जिनपाची इसागी को देखकर बोल रहा होता है कि एक बेस्ट स्ट्राइकर तभी निकलता है जब सॉकर सबसे ज़्यादा इंटेंस हो। ये कहते के साथ एपिसोड फाइव इधर ही ख़त्म हो जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आई है तो इसे लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।